नमस्कार, INBCN News के Din Vishesh कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। 19वीं सदी में स्त्रियों के अधिकारों, अशिक्षा, छुआछूत, सती प्रथा, बाल या विधवा विवाह जैसी कुरीतियों पर आवाज उठाने वाली देश की पहला महिला शिक्षिका का जन्म आज ही के दिन 1831 में महाराष्ट्र के सातारा जिले में स्थित नायगांव नामक छोटे से गांव में हुआ। उन्होंने अंधविश्वास और रूढ़ियों की बेड़ियों को तोड़ने के लिए लंबा संघर्ष किया। आइए जानते हैं सावित्रीबाई फुले की जीवनी के बारे में, किस तरह से उन्होंने संघर्ष कर अपनी मंजिल पाई।
सावित्रीबाई फुले जनवरी 1831 में महाराष्ट्र के सातारा जिले में स्थित नायगांव नामक छोटे से गांव में पैदा हुई थी। महज 9 साल की छोटी उम्र में पूना के रहने वाले ज्योतिबा फुले के साथ उनकी शादी हो गई। विवाह के समय सावित्रीबाई फुले पूरी तरह अनपढ़ थी, तो वही उनके पति तीसरी कक्षा तक पढ़े थे। जिस दौर में वो पढ़ने का सपना देख रही थी, तब दलितों के साथ बहुत भेदभाव होता था। उस वक्त की एक घटना के अनुसार एक दिन सावित्री अंग्रेजी की किसी किताब के पन्ने पलट रही थी, तभी उनके पिताजी ने देख लिया। वो दौड़ कर आए और किताब हाथ से छीनकर घर से बाहर फेंक दी। इसके पीछे ये वजह बताई कि शिक्षा का हक केवल उच्च जाति के पुरुषों को ही है, दलित और महिलाओं को शिक्षा ग्रहण करना पाप था। बस उसी दिन वो किताब वापस लाकर प्रण कर बैठी कि कुछ भी हो जाए कि वो एक ना एक दिन पढ़ना जरूर सीखेगी। वही लगन थी कि एक दिन उन्होंने खुद पढ़कर अपने पति ज्योतिबा राव फुले के साथ मिलकर लड़कियों के लिए 18 स्कूल खोले। बता दें कि साल 1848 में महाराष्ट्र के पुणे में देश का सबसे पहले बालिका स्कूल की स्थापना की थी। वही 18वां स्कूल भी पुणे में ही खोला गया था। उन्होंने 28 जनवरी 1853 को गर्भवती बलात्कार पीड़ितों के लिए बाल हत्या प्रतिबंधक गृह की स्थापना की।
नई कहानी आंदोलन के साहित्यकार मोहन राकेश का हिंदी नाटक के क्षितिज पर उदय उस समय हुआ जब स्वाधीनता के बाद 50 के दशक में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का ज्वर देश में जीवन के हर क्षेत्र को संपादित कर रहा था। उनके नाटकों ने न सिर्फ नाटक का आस्वाद, तेवर और स्तर ही बदल दिया, बल्कि हिंदी रंगमंच की दिशा को भी प्रभावित किया। आज ही के दिन 1972 में उनका निधन हुआ।
मोहन राकेश हिंदी साहित्य के उन चुनिंदा साहित्यकारों में है जिन्हें नई कहानी आंदोलन का नायक माना जाता है और साहित्य जगत में अधिकांश लोग उन्हें उस दौर का महानायक कहते हैं। उन्होंने आषाढ़ का एक दिन के रूप में हिंदी का पहला आधुनिक नाटक भी लिखा। कहानीकार उपन्यासकार प्रकाश मनु भी ऐसे ही लोगों में शामिल है जो नई कहानी के दौर में मोहन राकेश के सर्वोपरि मानते हैं। प्रकाश मनु ने कहा कि नई कहानी आंदोलन में हिंदी कहानी की पूरी तस्वीर बदलती है। उस दौर में तीन नायक मोहन राकेश, कलमेश्वर और राजेंद्र यादव रहे। खुद कलमेश्वर और राजेंद्र यादव भी राकेश को हमेशा सर्वश्रेष्ठ मानते रहे। मोहन राकेश का जन्म 8 जनवरी 1925 को अमृतसर, पंजाब में हुआ था। उनके पिता पेशे से वकील थे और साथ ही साहित्य और संगीत के प्रेमी भी थे।
पिता की साहित्यिक रुचि का प्रभाव मोहन राकेश पर भी पड़ा। मोहन राकेश ने पहले लाहौर के ओरिएंटल कॉलेज से शास्त्री की परीक्षा पास की। किशोरावस्था में सिर से पिता का साया उठने के बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और पढ़ाई जारी रखी। इसके बाद उन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय से हिंदी और अंग्रेजी में एमए किया। एक शिक्षक के रूप में पेशेवर जिंदगी की शुरुआत करने के साथ ही उनका रुझान लघु कहानियों की ओर हुआ। बाद में उन्होंने कई नाटक और उपन्यास लिखे। बाद में अनेक वर्षों तक दिल्ली, जालंधर, शिमला और मुंबई में अध्यापन कार्य करते रहे।
BCN news के Din Vishesh कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।